हाय एवरीवन, सो इस वीडियो में एक बहुत बड़ा अपडेट लेके आया हूँ। डिलॉयट ने फिर से स्टार्ट करती है 2023 बैच के लिए हायरिंग, और ये कंसल्टिंग प्रोफाइल के लिए जिसमें केवल और केवल टेक रोल्स ऑफर किए जाते हैं, और ये डिलॉयट की one of the best service line है टू वर्क फॉर, ठीक है। और, अ, ये रजिस्ट्रेशंस ओपन है और आप 10 जनवरी से पहले इसमें रजिस्टर कर सकते हो। अब देखो जो जॉब डिस्क्रिप्शन है उसको जरा ध्यान से सुनना, जितनी भी चीजें हैं वो आपको सबको एक्सप्लेन कर दूँगा। वर्क यू विल डू इसको छोड़ दो। जो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है वो है the year of graduation should be 2023, this is the graduation year, okay. 2023 batch apply कर सकता है एंड एग्रीगेट 60% और equivalent CGPA of 6.5 and above can apply and no active backlogs. It is pretty simple. Eligible degrees हैं बीटेक, बीई, एमटेक, एमई और मास्टर्स ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन यानी कि एमसीए। ओके, तो ये सारी एलिजिबल डिग्रीज हैं, ये लोग अप्लाई कर सकते हैं और आपके लिए काफी बढ़िया चांस है, आप इसमें जॉब ले सकते हो आसानी से, ज़्यादा डिफिकल्ट भी नहीं होगा, ठीक है। बस ऑनलाइन टेस्ट निकालना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। और अब जो आगे की बातें हैं वो जरा ध्यान से सुनना। Should not have applied to any consulting profile at Deloitte US India office, ठीक है। छह महीने पहले तक, मतलब जब आप इसमें अप्लाई करने जा रहे हो, आज से छह महीने पहले तक कोई भी कंसल्टिंग सर्विस लाइन में आपने अप्लाई नहीं करना चाहिए डिलॉयट में। अगर आपने किसी और सर्विस लाइन में अप्लाई किया तो कोई भी दिक्कत नहीं है, बट कंसल्टिंग प्रोफाइल पे अप्लाई नहीं होना चाहिए, अदरवाइज आप रिजेक्ट हो जाओगे। ये चीज इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब जो जनरल एक्सपेक्टेशंस हैं वो लिखी हुई हैं, इसको छोड़ दो। The selected candidate will be on 1 year of probation period. इसके लिए पूरी डिटेल्ड वीडियो बनाऊँगा, उसके लिए टेंशन मत लेना। अभी आप केवल एप्लीकेशन पर ध्यान दो। अब जो इंपॉर्टेंट डूज एंड डोंट्स हैं वो आप पढ़ लेना, how to create your resume पढ़ लेना, टेस्ट एनाटॉमी पढ़ लेना, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट चीजों की बात करते हैं तो सबसे पहले प्रोसेस में रजिस्ट्रेशन होगी, शॉर्टलिस्टिंग होगी, फिर online assessment, personal interview, then result, result declaration होने वाला है। अब इसके रजिस्ट्रेशन ओपन है, आप यहाँ पर रजिस्टर नाउ पर क्लिक करके, अ, हायर प्रो पर रजिस्टर कर सकते हो। आपको पूरी अपनी डिटेल्स भरनी पड़ेंगी। सो ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म हायर प्रो पे दिया गया है, इसको आपको पूरा, अ, I agree करके और ये पूरा आप अपना इसमें डिटेल डालोगे, ठीक है। सो ये सब आपको भर के ये अपलोड कर देना है और आपको ऑनलाइन टेस्ट की लिंक आ जाएगी। 80% लोगों को तो आ ही जाती है, 70 टू 80% लोगों को जिनका भी रेज्यूमे शॉर्टलिस्ट हो जाएगा, ठीक है। सो ये बहुत अच्छा चांस है। और दूसरी बात, अब एक सबसे इंपॉर्टेंट बात कि भैया प्रिपेयर कैसे करना है। एनालिस्ट ट्रेनी आपकी पोस्ट है ना, तो आप बस यहाँ डालो डेलॉइट एनालिस्ट ट्रेनी, ठीक है, एनालिस्ट ट्रेनी। सबसे ऊपर देखना किसकी वीडियो मिलेगी आपको, सबसे ऊपर आ जाएगी मेरी वीडियो। ये मेरी वीडियो डली हुई है, तो यहाँ पर पूरा एग्जाम पैटर्न एक्सप्लेन किया है, कैसे प्रिपेयर करना है वो भी एक्सप्लेन किया है, ठीक है। फिर उसके बाद एक और इंटरव्यू डाल रखा है, इसको प्रिपेयर करना है। और सबसे अच्छी बात, अभी रिसेंट वीडियो ये जो डाली है ये है कोडिंग क्वेश्चंस की। सो इसमें आपको कोडिंग क्वेश्चंस कैसे प्रिपेयर करने हैं ये भी समझ में आ जाएगा। और नीचे ही मैंने अपना इंटरव्यू एक्सपीरियंस भी डिलॉइट का डाल रखा है, और उसके नीचे भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा एक रिसेंट पूरी डिटेल्ड वीडियो के आपको इंटरव्यू को प्रिपेयर कैसे करना है। ये सारे वीडियो के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएँगे, तो आप अपने हिसाब से चेकआउट कर सकते हो। चेकआउट करना मत भूलना, क्योंकि जो मैंने ये वीडियोस डाली हैं ये 100% एक्यूरेट हैं, गारंटी देता हूँ ऊपर नीचे कुछ नहीं होगा। अगर आप ध्यान से सुन के जाओगे तो आपको सब कुछ वही देखने को मिलेगा, ठीक है। दूसरी बात, जो टेस्ट है, अगर मैं टेस्ट एनाटॉमी पे जाऊँ तो देखो टेस्ट ड्यूरेशन 90 मिनट्स की होने वाली है, 50 question in the multiple choice question MCQ format में मिलेंगे, 2 क्वेश्चन मिलेंगे लाइव प्रोग्रामिंग कोडिंग फॉर्मेट में, ठीक है। और जनरल एप्टीट्यूड के 20 क्वेश्चंस और इंग्लिश के 10 क्वेश्चंस, टेक्निकल स्किल्स के 20 एमसीक्यू और टेक्निकल स्किल्स में कोडिंग के 2 क्वेश्चंस। अब ये तो यहाँ पर लिखा हुआ है, लेकिन प्रिपेयर कैसे करना है उसके लिए खास करके आपको कौन सी वीडियो देखनी है, तो ये वाली देखनी है। इसमें मैंने बता रखा है थोड़ा बहुत कोडिंग के बारे में और जनरल एप्टीट्यूड के बारे में, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो हो जाती है ये कोडिंग क्वेश्चंस वाली, ठीक है, ये वीडियो आपको देखना है। और उसके बाद आप मेरे इंटरव्यू एक्सपीरियंस की वीडियोस देख सकते हो, जिनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, जहां से आपको समझ में आएगा इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर कैसे करना है। सो, मैं अभी लिंक दे रहा हूं, सारी इंपॉर्टेंट लिंक्स डिस्क्रिप्शन में, जहां से आप इस पर अप्लाई कर सकते हो। और चैनल को सब्सक्राइब कर, जरूर कर देना और इसी प्रकार की वीडियो के लिए। तो thank you so much for watching this video.